प्रिय दर्शकों, राधे राधे, हर हर महादेव। आप सभी लोगों का Sanatan Aastha Gyan चैनल में हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। आज हम आप लोगों को बहुत ही सहज, बहुत ही सरल एक मंत्र बताने जा रहे हैं, जिस मंत्र का आपने जप करना है इन सिद्ध रात्रियों में, चाहे होली की रात्रि हो, चाहे दीपावली की रात्रि हो, महाशिवरात्रि हो या श्री कृष्ण जन्म अष्टमी की रात्रि हो, इन रात्रियों में आपने इस मंत्र को जपना है। उसके बाद आप नित्य इस मंत्र को एक एक माला करते रहें। इससे क्या होगा, आपके भाग्य के द्वार खुलेंगे, आपके घर में Lakshmi जी का आगमन होगा, धन धान्य में वृद्धि होगी, आपके आय क्षेत्र में वृद्धि होगी, आपका व्यापार बहुत अच्छे प्रकार से चलेगा। जो भी आप कार्य कर रहे हैं उसमें आपको लाभ अवश्य मिलेगा, कर्ज से मुक्ति मिलेगी। विशेषतः यह मंत्र आपके घर में Lakshmi जी का आवाहन करेगा, Lakshmi जी आपके घर में विराजमान होगी। तो आप इस मंत्र को कर सकते हैं। मैं विधि बताता हूं, ज्यादा विधि इसमें कुछ नहीं, बहुत ही सरल, बहुत ही सहज है। इसमें बहुत बड़ी विधि विधान कुछ नहीं है। इसमें सिर्फ जैसे होली की रात्रि है तो आप पहले होली का दहन इत्यादि करें। रात्रि को 12 बजे से लेकर 2 बजे तक आप इस मंत्र को करते रहें, यथाशक्ति करते रहें, जितना हो उतना करते रहें। फिर प्रतिदिन एक एक मालाएं करनी। तो इसमें क्या करना है आपने, सबसे पहले लाल आसन हो उसके ऊपर बैठें, थोड़ा सा गंगा जल रखें, 3 बार जल अपने हाथ में लें, भगवान नारायण का नाम लें, अच्युताय नमः, केशवाय नमः, गोविंदाय नमः, और उसे पी लें। फिर थोड़ा सा बाएं हाथ में जल लें और उसको अभिमंत्रित करें, चाहे आप 3 बार गायत्री मंत्र बोलें और उसे अपने चारों ओर छिटक दें। फिर आपने गौ माता के घी का दीपक जलाना है, दीपक अवश्य जलाना है, और थोड़ा सा संकल्प करना है कि अपना नाम लेकर, और यदि होली की रात्रि में करें तो आज होली की रात्रि इस प्रकार से बोलकर, अपना गोत्र इत्यादि बोलकर कि Lakshmi जी की प्रीति प्राप्ति के लिए, क्या Lakshmi जी की प्रीति प्राप्ति के लिए आप मांगो मत कुछ, आप मांगोगे तो भूल कर रहे हैं, क्योंकि देने वाला आपको वह दे सकता है जो आप कभी मांग भी नहीं सकते हैं। इसीलिए मांगने की गलती मत करो, सिर्फ प्रेम मांगो बस। महालक्ष्मी जी की प्रीति के लिए हम इस जप को कर रहे हैं, आप देखना इसका चमत्कार, बहुत लाभ मिलेगा आपको इससे। तो आपने दीपक जला दिया, उत्तर की ओर मुंह करें और मन, चाहे अपने घर के मंदिर में करें, चाहे किसी मंदिर में करें, अपने आगे Lakshmi नारायण भगवान की प्रतिमा रखें या फिर श्री यंत्र है तो उसको रखें। फिर आप रात्रि को इस अवधि में इस मंत्र का जप करें। हो सके तो देसी गाय के ओपले हो तो वह भी थोड़ा जला देना और उसमें गुग्गल और कपूर और गौ माता का घी थोड़ा सा डाल देना, उसकी धूप भी दे देना आप। माला कौन सी होनी चाहिए? या लाल चंदन की माला हो, या रुद्राक्ष की माला हो, या कमल गट्टे की माला हो, या स्फटिक की माला हो, इन मालाओं से आप इस जप को कर सकते हैं। जब आप जप करोगे तो माला को खुली नहीं रखनी है, गौमुखी में माला रखनी है। फिर आपने यह जप करना है। ओम ह्रीम श्रीम क्लीम महालक्ष्मी मम गृहे आगच्छ आगच्छ ह्रीम नमः। इस मंत्र का आप इस रात्रि में जप करें, क्योंकि जो होली की रात्रि है ना, इसे दारुण रात्रि कहते हैं। चार रात्रियां हैं, काल रात्रि, महारात्रि, मोह रात्रिश्च दारुण, इसे दारुण रात्रि कहते हैं। इस समय किया गया जप बहुत ही श्रेष्ठ फल देने वाला होता है, करोड़ों गुना फल देने वाला होता है। तो जो साधक होता है ना, वह इस रात्रि में सोता नहीं, वह जगता है। और इस मंत्र को सिद्ध करो। वैसे तो मंत्र तो सिद्ध होते हैं, सिर्फ इस मंत्र को आपने अपने लिए जागृत करना है। फिर इसका नित्य आप एक एक मालाएं जप करते रहें। आप विश्वास करना, इसका क्या फायदा है यह हम नहीं, यह आप स्वयं ही बताएंगे। लेकिन करें फिर नित्य एक एक माला, फिर देखो आप लाभ। तो यदि आपको वीडियो अच्छी लगी और चैनल में आप पहली बार आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य करें और वीडियो को लाइक कमेंट शेयर भी अवश्य करें। जब तक दूसरी वीडियो आती है तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव।